नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पर जिसका नाम है Parikshita Academy. और हम फिर से आज मध्य प्रदेश के से संबंधित एक टॉपिक लेके आए हैं जिसका नाम है मध्य प्रदेश में लोक नृत्य। भारतीय या हम कहें मध्य प्रदेश के साहित्य और संस्कृति का ये टॉपिक है, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पॉर्टेंट है। क्यों इम्पॉर्टेंट है बताने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है, आप सभी जानते हैं। MPPSC और जो PEB exam conduct करवाता है तो उसमें डेफिनेटली स्टेट का पूछा जाता है, तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से भी इम्पॉर्टेंट टॉपिक है। आगे बढ़ने से पहले आपसे कहना चाहेंगे कि अगर आप हमारे इस YouTube channel पर नए हैं तो आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आता है तो उसे लाइक और शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। चलिए तो हम बिना टाइम वेस्ट करे बात करते हैं मध्य प्रदेश में लोक नृत्य के बारे में। तो सबसे पहले तो आपको एक क्लियर होना चाहिए नृत्य मतलब क्या है, तो सभी समझ पा रहे हैं हम डांस या नाच की बात कर रहे हैं। तो यहाँ पर जो है लोक नृत्य का मतलब है पारंपरिक नृत्य या लोगों के द्वारा या उनके जो क्षेत्रीय स्तर पर किए जाने वाले नृत्य है उसके बारे में हम यहाँ पर चर्चा कर रहे हैं। जैसे शादियों में आपने ढोल की आवाज़ सुनी होगी, ठीक है, वो ढोल एक पर्टिकुलर म्यूज़िक के, अगर कोई म्यूज़िक बजता है तो उसकी अलग स्टेप होती है। जैसे कि आ, मटकी, रजवाड़ी, इस प्रकार से धुन के आधार पर कुछ अलग स्टेप्स होती है जो कि लोक नृत्य के रूप में प्रसिद्ध हैं। चलिए तो हम इसी के बारे में आज बात करने वाले हैं मध्य प्रदेश में लोक नृत्य और लोक नृत्य का जो कल्चर है वो यहाँ के विभिन्न अंचलों से जुड़ा हुआ है। हमें तो पता ही है भारत में विभिन्न जाति और भाषाओं का देश है, तो यहाँ पर एक देश एक राज्य यहाँ तक कि एक ज़िले में भी कई संस्कृतियाँ मिल जाती हैं। तो पग पग पर यहाँ पर विभिन्नताएं हैं। तो हम मध्य प्रदेश की बात करें तो हम फिर से आपको बताएंगे, जैसे कि हमने गायन के बारे में आपको बताया था कि यहाँ पर भी हम इसको चार अंचलों में पढ़ेंगे। मालवा अंचल जो मुख्यतः इंदौर, उज्जैन, देवास, धार, रतलाम साइड वाला एरिया है, काली मिट्टी का एरिया है, काफ़ी उपजाऊ मिट्टी मानी जाती है। और आपको पता होगा जो फाहियान एक चीनी यात्री आया था पहले, उसने तो ये तक कहा था कि मालवा की जनता सबसे सुखी जनता है। उस समय के बारे में बात करी थी। चंद्रगुप्त विक्रमादित्य का यहाँ पर शासन रहा है, ठीक है। अवंती यहाँ पर एक महाजनपद रह चुका है। तो मालवा अंचल की हम बात करेंगे। फिर हम बात करेंगे निमाड़ अंचल की, ये भी इसकी काफ़ी जो है विभिन्नताएं हैं, काफ़ी बढ़िया कल्चर है। फिर हम बात करेंगे बुंदेलखंड की और हम फिर करेंगे बघेलखंड की। तो आज हम चार अंचलों में जो है इस लोक नृत्य के बारे में बात करने वाले हैं। अगर आप मध्य प्रदेश को बिलोंग करते हैं तो इन चारों में से एक अंचल से आप डेफिनेटली बिलोंग करते होंगे, तो उस कल्चर और उसकी संस्कृति से आप परिचित भी होंगे। तो आपको तो यहाँ पर केवल तीन ही टॉपिक, तीन ही अंचलों का याद करना है, ठीक है। चलिए तो हम बात करते हैं मालवा के लोक नृत्य की। तो मालवा में जो प्रसिद्ध लोक नृत्य है मटकी। अब इसके बारे में जो नृत्य है इसके बारे में शब्दों में वर्णन करना तो काफ़ी मुश्किल है, क्योंकि यहाँ पर तो हमें वही मटकी वाला म्यूज़िक चाहिए तो ऑटोमेटिकली पैर जो है थिरकने लगते हैं। तो ये ऐसा ही नृत्य है। बिल्कुल मैं मालवा अंचल से हूँ तो मैं इससे बहुत अच्छे तरीके से परिचित हूँ। तो मटकी की हम अगर बात करें तो मालवा का अत्यंतिक लोकप्रिय नाच है। विवाह और अन्य शुभ अवसरों पर महिलाएं विशेष रूप से इसको ढोल की ताल पर करती है। ठीक है, तो हो सकता है एग्जाम में पूछा जाए कि मटकी बताइए किस आ, का लोक नृत्य है, किस अंचल का लोक नृत्य है। चार ऑप्शन रहेंगे तो आपको ध्यान रखना है म से मालवा और म से मटकी। अब सेकंड है रजवाड़ी। रजवाड़ी भी बहुत बहुत फेमस है और ये भी विवाह वगैरह के अवसर पर, शुभ अवसरों पर किया जाता है। यह ढोल की पारंपरिक कहरवा दादरा तालों पर किया जाता है। किस पर किया जाता है? तो कहरवा दादरा तालों पर किया जाता है। विशेषकर महिला प्रधान नृत्य है। रजवाड़ी नृत्य साड़ी के पल्लू को पकड़कर किया जाता है। यही नृत्य झुककर कहरवा की ताल पर किया जाता है, तो इसे आड़ा खड़ा नृत्य भी बोलते हैं। ठीक है, तो काफ़ी इम्पॉर्टेंट है मालवा में मटकी और रजवाड़ी। एक और है पतंग नाच। पतंग नाच में पतंग उड़ाने वाला जो है एक्ट किया जाता है, वो मतलब ऐसा लगता है उस डांस को देख के जैसे कोई व्यक्ति पतंग उड़ा रहा है। कहरवा और दादरा पर ही किया जाता है और ये भी महिला नृत्य है, लेकिन आजकल जो है पुरुष भी पीछे नहीं है, वो भी करने लग गए। और नागिन डांस का भी सुना होगा, वैसे यहाँ पर इसका विवरण नहीं है। ठीक है, किस प्रकार से नागिन जो है ज़मीन पर लोटपोट होती है या जो उसका चलन होता है जिससे वो चलती है, उसी की तरीके से लोग जो है एक नृत्य भी करते हैं जिसको नागिन डांस कहते हैं। और भी कहीं लोक नृत्य होंगे, लेकिन विशेषतः हमें एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इनको याद रखना है। तो आप समझ गए होंगे मालवा के लोक नृत्य के बारे में। अब हम बात करते हैं निमाड़ के लोक नृत्य के बारे में। तो निमाड़ का लोक नृत्य है गणगौर। गणगौर पूजा भी आप लोगों ने देखी होगी, जब चैत्र महीने के नवरात्रि में माता जी या नवरात्रि का उत्सव होता है तब कुछ महिलाएं शिव पार्वती को अपने सिर पर लेके जो भी उनके रीति रिवाज होते हैं उसको लेकर वो पूजा करती हैं। तो गणगौर निमाड़ का धार्मिक लोक नृत्य है। चैत्र मास में हमने बता चुके हैं पार्वती की प्रतीक गणगौर देवी की मूर्ति की स्थापना मोहल्ले के घर में, एक घर में, किसी भी घर में करके सभी स्त्रियां सामूहिक रूप से ढोल और थाली की थाप पर घेरे में नृत्य करती हैं। ठीक है, काफ़ी अच्छा नृत्य है ये भी। गणगौर दो तरह के नृत्य होते हैं, एक झालरिया होता है और दूसरा जो होता है उसको झोला कहते हैं। वर्तमान में श्री हीलालाल साद, प्रभाकर दुबे, श्रीमती साधना उपाध्याय का गणगौर नृत्य दल गणगौर नृत्य दलों में श्रेष्ठ माना गया है। ठीक है, कई ऐसी प्रतिभा हैं जो अपनी क्षेत्रीय जो संस्कृति है उसके को उभार रही है, उसका जो है प्रदेश स्तर पर, देश स्तर पर या हम कहें अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी नाम रोशन हो रहा है। जैसे हाल ही में अभी मध्य प्रदेश में जो एक चित्रकार है जिनको पद्मश्री अवार्ड से अवार्ड से सम्मानित किया गया है, उनके बारे में यही बताया गया था कि वो पहले बहुत गरीब थी और गोबर या मिट्टी की आकृतियाँ बनाती थी। फिर धीरे धीरे उन्होंने डिगना कला में महारत हासिल कर ली और आज वो इंटरनेशनल लेवल पर काफ़ी विख्यात है, जिनका नाम है दुर्गाबाई व्योम। ठीक है, ये तो एक करेंट का क्वेश्चन है। चलिए हम आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं काठी की दूसरे लोक नृत्य की। तो एग्जाम में इसको लेकर कई बार क्वेश्चन पूछा गया है कि काठी कहाँ का लोक नृत्य है, या फिर ये पूछा जा सकता है कि काठी क्या है, लोक गायन है, लोक नृत्य है या और भी कोई दो ऑप्शन। तो हमें याद रखना है कि ये लोक नृत्य है और निमाड़ का लोक नृत्य है। तो ये भी पार्वती की तपस्या से संबंधित है। मातृपूजक नृत्य काठी निमाड़ की कलात्मक अभिव्यक्ति है। बाना पहले काठी नर्तक कथा करते हुए कहते हुए नृत्य करते हैं। ढांक होते हैं जो काठी का मुख्य वाद्य है और काठी नर्तकों की वेशभूषा को क्या कहा जाता है, तो उसको बाना कहा जाता है। काठी नृत्य को चार भगत और दो नर्तक की एक टोली मिलाकर प्रस्तुत करती है। काठी के बारे में एक स्पेशल बात हम आपको बताना चाहेंगे कि इसको महाकाली का नृत्य भी कहते हैं। ठीक है, कौन सा नृत्य कहते हैं इसको? महाकाली का नृत्य भी कहते हैं, क्योंकि इसकी जो वेशभूषा है, जब नृत्य करते हैं जो इसकी वेशभूषा है नेपाल के महाकाली नृत्य के नर्तकों के समान होती है, इसीलिए कहते हैं। और ये जो उत्सव स्टार्ट होता है देव प्रबोधनी एकादशी यानी ग्यारह से देव प्रबोधनी एकादशी से शुरू होता है और महाशिवरात्रि तक चलता है। और महाशिवरात्रि को काठी के नृत्य दल पंचमढ़ी, सिरवेल, महादेव, बीजागढ़, चारुवा, बड़केश्वर महादेव मंदिर में पहुंचकर जो है जल चढ़ाते हैं। तो गणगौर और काठी अब दोनों को याद रखना है कि ये माता पार्वती से संबंधित है। चलिए आगे की अगर हम बात करें तो फफारिया, फफारिया भी यहाँ का एक सामूहिक नृत्य है जिसमें स्त्री पुरुष पुंगी बजाते हुए नृत्य करते हैं। तो इसको आपको ध्यान रखना है कि इसमें पुंगी बजाई जाती है। चलिए मांडलिया की हम बात करते हैं तो मांडलिया जो है स्त्री नृत्य है जिसमें ढसेल की थाप पर विभिन्न शारीरिक मुद्राओं की अभिव्यक्ति होती है। किसकी? ढसेल की थाप पर। अब कई सारे इंस्ट्रूमेंट है, आपको इसके नाम तो याद रखने ही पड़ेंगे। क्षेत्रीय लेवल पे भी इनके कई ऐसे नाम है जिससे हम परिचित नहीं होते हैं, लेकिन इन्हें पढ़ना पड़ेगा हमें। आ, आखा खड़ा नाच, तो निमाड़ में जन्म, मुंडन, विवाह अवसरों पर आड़ा खड़ा नाट्य किया जाता है। डंडा नाच की अगर हम बात करें तो चैत्र बैशाख में कृषक डंडा नाच करते हैं। बीस से पच्चीस के समूह में डंडों को परस्पर बारी बारी से टकराते हुए घेरे में नाच किया जाता है। तो निमाड़ के प्रमुख लोक नृत्य आपको याद रखने हैं, गणगौर, काठी, फफारिया, मांडलिया, आखा खड़ा और डंडा नाच। ठीक है, इसको बार बार पढ़िए तो एक ही लय में ये आपको याद हो जाएंगे और जब एग्जाम में आता है तो हम समझ जाते हैं कि हाँ ये इस वाले टॉपिक से या निमाड़ से संबंधित है। चलिए तो अब हम बात करते हैं बुंदेलखंड के लोक नृत्य की, और बुंदेलखंड के लोक नृत्य भी काफ़ी प्रसिद्ध हैं।
बुंदेलखंड की हमने आपको बताया था गायन भी काफ़ी प्रसिद्ध थे, काफ़ी अलग, बहुत बढ़िया संस्कृति है। अब हम इसके नृत्य की बात करते हैं तो सबसे पहला नृत्य है राई। अब राई नंबर आया तो नाम आया तो समझ जाइए क्या है, तो ये मध्य प्रदेश का लोक नृत्य है, राजकीय लोक नृत्य है। हमने पढ़ा है मध्य प्रदेश का राजकीय लोक नृत्य है राई, तो ये भी इंपॉर्टेंट है। अब ये पूछा जा सकता है कि राई किस क्षेत्र से संबंधित है, तो बुंदेलखंड का है। और राई जैसे नृत्य में शौर्य और श्रृंगार दोनों मनोवृत्ति का मनोवृत्तियों का समावेश होता है। ठीक है, राई के केंद्र में बैठनी नर्तकी होती है जिसे गति मतलब बीच में कोई नृत्य करता है और जिसे गति देने का काम मृदंग वादक करता है। राई की विशेषता नृत्य के विराम काल में स्वांग का आयोजन है जिसमें सामूहिक विद्रुपताओं पर खुलकर चोट की जाती है। ठीक है, तो ये हमें याद रखना है। सेकंड है सेरा नृत्य। तो सावन माह में कजली तीज के अवसर पर आंगनों में नाचकर गाए जाने वाला है ये नृत्य है। चौदह से बीस लोग भाग लेते हैं और वृत्ताकार खड़े होकर कृष्ण लीलाओं से संबंधित गीत गाते हैं। किसमें? सेरा नृत्य में। तो ये भी हमें ध्यान रखना है कि ये बुंदेलखंड का लोक नृत्य है। अब आ, हम बात करते हैं नेक्स्ट की कनाड़ा नृत्य की। तो धोबी समाज में शुभ अवसरों पर किया जाता है। ठीक है, ये हमें ध्यान रखना है। कनाड़ा नृत्य धोबी समाज में प्रचलित है। अब ये कनाडा आप यूएसए कनाडा वाले से मत लगा लीजिएगा। नृत्य के साथ सरस्वती और गजानन भगवान की कथा भी की जाती है। नृत्य में क्या किया जाता है तो भक्ति आधारित गायन होता है जिसमें राम कृष्ण तथा शिव की लीलाओं का वर्णन है। नृत्य में प्रयोग किए जाने वाले वाद्य सारंगी, लोटा, ढोलक तथा तारे हैं। कभी कभी ढोलक के स्थान पर मृदंग का प्रयोग भी किया जाता है, तो ये हमें याद रखना है। अब इम्पॉर्टेंट है जवारा नृत्य, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बुंदेलखंड से संबंधित है। कहीं कहीं पर इसको यूपी से संबंधित भी बताते हैं क्योंकि हमें पता है बुंदेलखंड का अधिकांश जो हिस्सा है वो यूपी में भी है, बुंदेलखंड संस्कृति वहाँ पर भी है। तो अगर मध्य प्रदेश के स्तर पर बात करें तो बुंदेलखंड का है और फसल कटाई के समय किया जाता है। आपको इम्पोर्टेंट ये चीज़ याद रखनी है कि ये वाला जो नृत्य है ये फसल कटाई के अवसर पर किया जाता है। पुरुष स्त्री दोनों के संयुक्त नृत्य में स्त्री के सिर पर गेहूं के उगे हुए ज्वारों का बास्केट रखी जाती है और नृत्य करते हैं। ठीक है, तो जवारा नृत्य भी कहाँ से संबंधित है, तो ये बुंदेलखंड से है। अगला नृत्य है जिसका नाम है ढीमरथाई नृत्य, और ढीमरथाई जो है ग्रामीण अंचल में प्रचलित है। इसमें ढीमर जाति के नर्तक जो है गीत गाते हुए कथक की तरह पद संचलन करते हैं। तो यहाँ पर याद रखना है कि ढीमर जो है जो है जाति भी है। शादी ब्याह नवदुर्गा के अवसर पर यह नृत्य जो है किया जाता है, मतलब शुभ कार्यों में ही किया जाता है। अब है बधाई, बधाई भी इम्पॉर्टेंट है। ठीक है, तो इस जो ये एग्जाम में एक्चुअल में काफ़ी पूछे जाते हैं, सेरा भी काफ़ी पूछा जाता है, जवारा और बधाई, ये चार काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसलिए हम कह रहे हैं कि बुंदेलखंड के नृत्य बहुत इंपॉर्टेंट हैं। अब बधाई की अगर हम बात करें तो ये भी ग्रामीण अंचलों में शादी ब्याह के शुभ अवसरों पर किया जाता है और स्त्री पुरुष की संयुक्त भूमिका होती है, अर्थात ये संयुक्त रूप से किया जाता है। चलिए, तो ये बुंदेलखंड के नृत्य की हमने बात कर ली। अब हम बात करते हैं बघेलखंड के नृत्य के बारे में। तो बघेलखंड की हम बात करें तो इसका नृत्य है बिरहा।
ठीक है, बिरहा जो नृत्य है ये भी स्त्री पुरुष का नृत्य है, एक प्रकार से आ, सवाल जवाब वाला नृत्य है। बघेलखंड में सभी जाति समुदाय के मध्य उस उनकी जाति के नाम से बिरहा नृत्य किया किया जाता है। नेक्स्ट है केहरा, तो स्त्री पुरुष का ये भी संयुक्त नृत्य है और अलग अलग शैली में नाचते हैं। इसमें बांसुरी की धुन का बहुत महत्व होता है। किसमें? केहरा में। अगले नृत्य की हम बात करें तो दादरा नृत्य है। ये जो है कोल आ, ये वाला जो नृत्य है दादरा, कोल, कोहवार और कहार जाति में प्रचलित है। ठीक है, दादरा नृत्य। अब है कलसा, तो अहीर, गडरिया आदि जातियों में सिर पर कलश रखकर ये वाला जो नृत्य किया जाता है। स्त्री पुरुष के कमाली नृत्य सवाल जवाब की शैली में होते हैं। केमाली सॉरी अटारी नृत्य और केमाली, तो अटारी की अगर हम बात करें तो बघेलखंड की भूमि बेगाओं का नृत्य है। तो अब अब अटारी आ गया और यहाँ पर स्पेशल जाति का नाम आ गया है, तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। हो सकता है आपसे पूछ लिया कि किस विशेष जनजाति के द्वारा नृत्य किया जाता है, तो ये है बेगा जनजाति के द्वारा किया जाता है और नृत्य वर्तुलाकार होता है, एक पुरुष के कंधे पर दो आदमी आरूढ़ होते हैं। केमाली नृत्य की बात करें तो साजन सजनी नृत्य भी इसका नाम है। इसको एक और क्या नाम है इसका? साजन सजनी। केमाली में स्त्री पुरुष दोनों हिस्सा लेते हैं, विवाह अवसर पर किया जाता है और केमाली के गीत जवाब की शैली में होते हैं। चलिए अब हम जनजातियों की हमने यहाँ पर क्षेत्र विशेष की बात कर ली, अब हम जनजातियों के पॉइंट ऑफ व्यू से भी बात कर लेते हैं, क्योंकि जनजाति स्पेशल जनजाति का भी पूछा जाता है। जैसे कि कई बार पूछा गया एग्जाम में चटकोरा नृत्य किस जनजाति द्वारा किया जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट है, PEB का तो फेवरेट क्वेश्चन है। मतलब जो स्पेशल जनजाति हैं और उनके द्वारा जो किए जाने वाले नृत्य है, यहाँ से व्यापम जो है क्वेश्चन उठाता है। चलिए तो चटकोरा नृत्य की बात करें तो कोरकू आदिवासियों का नृत्य है और स्पेशली निमाड़ में किया जाता है। ठीक है, हमने निमाड़ में इसको शामिल नहीं किया क्योंकि इसमें जनजाति स्पेशल है, तो हमने इसको यहाँ पर इंक्लूड किया है। विमला नृत्य की बात करें तो ये बैगा जनजाति में प्रेम प्रसंग पर आधारित है, आपको ये भी याद रखना है। चलिए भगोरा न, भगोरिया नृत्य है तो हमको पता ही है भगोरिया एक हाट लगता है, उत्सव होता है फरवरी के महीने में, तो भीलों के द्वारा किया जाता है मुख्य रूप से, तो ये भगोरिया नृत्य हो गया। गोचो नृत्य जो है गोंडो द्वारा किया जाता है और कान्हरा नृत्य बुंदेलखंड में धोबी जातियों के धोबी जाति के द्वारा किया जाता है, ये आपको याद रखना है। अब हम बात करें लहंगी नृत्य के बारे में तो लहंगी नृत्य कंजर बंजारों तथा सहरिया लोगों का नृत्य है। ठीक है, परधौनी नृत्य की बात करें तो विवाह अवसर पर बेगा आदिवासियों के द्वारा ये जो है किया जाता है। चलिए बरेदी नृत्य जो है ग्वाला और गुर्जर जातियों के द्वारा किया जाता है। गौड़ नृत्य है सिंह मारिया जनजातियों द्वारा किया जाता है। इसको फटाफट आप देख लीजिए और इसको आपको इस प्रकार से याद रखना है। और वारियन एल्विन ने इसे देश का सर्वश्रेष्ठ नृत्य कहा है। किसको? गौड़ नृत्य को। सिंह मारिया जनजाति जो कि बस्तर से संबंधित है, इस नृत्य को खुशी के अवसर पर विशेषकर नई फसल के समय किया जाता है। इसमें क्या होता है, तो इसमें माड़िया युवक जो होते हैं गौर नामक पशु के सींग कोड़ियों से सजाकर सिर पर रखते हुए अत्यंत आकर्षक ढंग से नाचते हैं। और हमने बता दिया आपको, ये याद रखना है, वार, वारियर एल्विन साहब ने इसको सर्वश्रेष्ठ नृत्य कहा है। गौड़ नृत्य को किसका? देश का सर्वश्रेष्ठ नृत्य। गेंडी नृत्य की बात करें तो मुड़िया आदिवासी द्वारा किया जाता है। मांडनी नृत्य जो है घोटुल समाज में प्रचलित है। राउत नृत्य जो है अहिर जाति में है और काकसर जो है मुड़िया आदिवासियों द्वारा किया जाता है। काकसर के बाद हम बात करते हैं पंथी नृत्य की, तो सतनामी जाति द्वारा किया जाता है। कर्मा मंडला के बेगा और गुंडों का प्रमुख नृत्य है। दशहरा और दादरिया बेगा आदिवासियों बेगा आदिवासियों द्वारा किया जाता है। तरताली कमार जनजाति का नृत्य है। गोल गधेड़ो भील जनजाति का है। अवरी नृत्य जो है ग्वालियर का है, ठीक है। ढाडल नृत्य कोरकू को आदिवासियों द्वारा किया जाता है, ठीक है। और ढांदल के अलावा भी और कहीं नृत्य है, लेकिन हम मुख्य रूप से विशेष नृत्यों की बात कर चुके हैं। एक और नृत्य है जिसका नाम है टीना नृत्य, ठीक है, टीना नृत्य। तो ये बेगा तथा गौड़ स्त्रियों पर दिवाली के अवसर पर किया जाता है। गौड़ स्त्रियों द्वारा किस पे? दिवाली के अवसर पर किया जाता है। एक और नृत्य होता है जिसको बोलते हैं दुलदुल घोड़ी। अच्छा लग रहा है ना नाम, दुलदुल घोड़ी। तो ये दुलदुल घोड़ी एक्चुअल में राजस्थान के से प्रचलित है, या, या कहे राजस्थान का मूल नृत्य है। अब राजस्थान में है का मूल मूल नृत्य है तो मध्य प्रदेश के ग्वालियर, गुना, शिवपुरी में स्वांग राजस्थान से आया, मतलब वहाँ पर होता है और सहरिया संस्कृति राजस्थान से प्रभावित है। नृत्य में ढोल, नगड़िया, झीका था मसक वाद्य होते हैं, ठीक है। तो ये इतने सारे हमने नृत्य की बात करी, कुछ और नृत्य हम देख लेते हैं। आपने गरबा भी सुना होगा, गरबा भी एक प्रकार का नृत्य होता है जो कि नवरात्रि के विशेष अवसरों पर किया जाता है। जनरली गरबा का माना जाता है कि गुजरात से फिर कल्चर आया है। अब गरबी नृत्य होता है एक और जो भील जनजातियों में प्रचलित है। बिनकी नृत्य होता है जो भोपाल के कृषक आदिवासी करते हैं। हम देख लेते हैं एक बार कौन सा नृत्य, बिनकी नृत्य। तो ये किया जाता है भोपाल के कृषक आदिवासियों द्वारा, ठीक है। टीना नृत्य की बात हमने कर ली। रागिनी एक नृत्य का नाम है, रागिनी ग्वालियर की सभी जातियों और जनजातियों में प्रचलित है, मतलब ये ग्वालियर में प्रचलित है। डोहा नृत्य की हम बात करें तो कार्तिक अमावस्या के दिन स्त्रियों द्वारा किया जाता है, ठीक है। तो भील जनजातियों में डोहा नृत्य सभी भील नृत्य का गजरा कहलाता है, मतलब ये स्पेशली जो है भील द्वारा किया जाता है। भील का जहाँ जहाँ भी घनत्व है, जहाँ जहाँ भी जिस जिलों में ज़्यादा है तो समझ लीजिए उस जिलों से संबंधित है, ठीक है। अब सेतम नृत्य है एक और, सेतम नृत्य जो कि भारिया आदिवासियों द्वारा किया जाता है। ठीक है, तो ये विशेष नृत्य आपको ध्यान रखने हैं। चलिए तो दोस्तों आज के हमारे वीडियो में हमने मध्य प्रदेश के विभिन्न लोक नृत्य के बारे में बात करी। मोस्ट को मोस्टली हमने सभी क्वेश्चंस या जो सभी फैक्टर्स को कवर करने की कोशिश की है। I hope आपके लिए वीडियो काफ़ी यूज़फुल साबित होगा। चलिए, आपको वीडियो पसंद आया है तो हमारे चैनल को आप कर दीजिए सब्सक्राइब, हमारे वीडियो को कर दीजिए लाइक और share, comment. Have a nice day for today and all day and thanks for watching.